Hi everyone, it's Poonam. I'm sorry, I've caused this tear. Hello, दोस्तों, तो Poonam Pande को लेकर बड़ी न्यू जाई है, Poonam Pande जिन्दा है. उनकी मौत नहीं हुई है. जी हाँ, दोस्तों, इसके बारे में खुद उन्होंने एक वीडियो अपलोड करके Instagram पर जहां उन्होंने किया किया कहा है. चलिए में उनका आपको वो वीडियो ही दिखा देता हूँ, ताकि आपको पता चल जाए कि आखिर उन्होंने ये पब्लिक स्टन्ट या फिर प्रैन किया फिर आप जो भी बोलो ऐसा कियू किया. Hi everyone, it's Poonam. I'm sorry I've caused this tear and I'm sorry to those whom I've hurt. My intention? To shock everyone into the conversation that we are not talking enough about, which is cervical cancer. Yes, I faked my demise. Extreme I know. But suddenly we all are talking about cervical cancer, aren't we? It's a disease that silently takes your life. And this disease needed the spotlight urgently. I'm proud of what my death news has been able to achieve. And for those who have questions for me, I will see you live on Heart to Fly. तो दोस्तों यहाँ पर पूनम पांडे ने कहा कि ये उन्होंने इसलिए कहा कि यूकि सब लोग cancer पर बात करे. और उनका मैंन मोटिव यही था और इसलिए उन्होंने ये गलत news फैल आई थी कि वो इस दुनिया में नहीं है और cancer की वज़े से उनकी मौत हो गई है. लेकिन ऐसा करने से जन्ता उन्ही के उपर भढ़क रही है और इनकी इसी वीडियो पर तरह तरह की गालियां दे रही है. और उल्टी सीधी कमेंट्स कर रही है जिनको आप यहाँ पर कमेंट्स में पढ़ भी सकते हो. बाकी दोस्तों पूनम पांडे के इस पबलिक स्टंट के बारे में आपकी किया राय है कमेंट में बताइए.